नमस्कार, आप देख रहे हैं News World India, आपके साथ मैं हूं काजोल नारायण। शुरुआत करेंगे UP Fatafat की। बदायूं में ट्रैक्टर ट्रॉली और मोटरसाइकिल की जोरदार टक्कर हो गई। इस हादसे में दो युवकों की मौके पर ही जान चली गई, वहीं एक ने इलाज के दौरान दम तोड़ दिया। सभी युवक बिसौली कोतवाली क्षेत्र के ग्राम लक्ष्मीपुर के रहने वाले थे। फैजगंज बेटा थाना क्षेत्र के बदायूं moradabad हाईवे की यह घटना। मेरठ में लेनदेन के विवाद में दो पक्ष आमने सामने आ गए, जहां जमकर लाठी डंडे चले और पथराव हुआ। दोनों पक्षों ने फायरिंग करने का भी आरोप लगाया। सूचना पर पहुंची पुलिस ने दोनों पक्षों के एक एक युवक का शांति भंग में चालान किया। हापुड़ में पुलिस और बदमाशों के बीच हुई मुठभेड़ में पुलिस ने चार बदमाशों को दबोच लिया, जिसके बाद दो घायल बदमाशों को अस्पताल में भर्ती कराया गया। पुलिस ने बदमाशों के कब्जे से कई वाहन बरामद किए हैं, साथ ही गौकशी करने के उपकरण भी बरामद किए। BJP सांसद वरुण गांधी का आज दो दिवसीय पीलीभीत दौरा। सांसद वरुण गांधी बरखेड़ा ब्लॉक के सुहास गांव में प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र का उद्घाटन किया। इसके साथ ही वसुंधरा कॉलोनी में एक जनसभा को संबोधित करेंगे। वहीं तीन मार्च को सांसद वरुण गांधी शंकर सॉल्वेंट पर जनता की समस्याएं सुनेंगे। Sankabirnagar में दो पक्षों में मारपीट हुई, जिसमें एक महिला की जान चली गई, वहीं पांच घायल हो गए। सभी घायलों को पुलिस ने अस्पताल में भर्ती कराया। आरोपी को पुलिस ने हिरासत में ले, ले लिया है। शहर कोतवाली के बरई टोली की यह घटना। सीतापुर में पुरानी रंजिश में हुई दो पक्षों की मारपिटाई खूनी संघर्ष में तब्दील हो गई। इस मारपिटाई की घटना में दोनों पक्षों के आठ लोग गंभीर रूप से घायल हुए हैं। सभी घायलों को एम्बुलेंस से सीतापुर जिला अस्पताल लाया गया, जिनमें से तीन घायलों की हालत नाजुक बनी हुई है। कोतवाली देहात क्षेत्र के अकबरपुर कला गांव का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। शहर में सिगरेट चुराने को लेकर फायरिंग होने से पूरे इलाके में दहशत फैल गई। वहीं गोली लगने से एक युवक घायल हो गया। मारपीट में कुल चार लोग बताए जा रहे हैं घायल। पीड़ित के मुताबिक पड़ोसी दबंग ने घर में घुसकर जमकर मारपिटाई की और फायरिंग कर दी। मौके पर पहुंची पुलिस ने घायलों को अस्पताल में भर्ती करवा दिया। दरअसल दुकान से सिगरेट चोरी की शिकायत पर दबंगों ने जमकर उपद्रव किया। बदायूं में सिंचाई करने गए बुजुर्ग किसान की संदिग्ध परिस्थितियों में जान चली गई। वहीं सुबह खेत में किसान का शव मिलने से सनसनी फैल गई। फिलहाल पुलिस मामले की छानबीन में जुटी हुई है। जरीफनगर थाना क्षेत्र के शादीपुर गांव का ये पूरा मामला बताया जा रहा है। सहारनपुर के गांव सबदलपुर में परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने जलती चिता से महिला के शव को निकाला और उसके अवशेषों को पोस्टमार्टम के लिए भेजा। मृतक महिला के परिजनों ने ससुराल पक्ष पर हत्या कर चुपचाप शव जलाने का आरोप लगाया। पीलीभीत में संदिग्ध परिस्थितियों में पेड़ से लटका हुआ युवक का शव मिलने से सनसनी फैल गई। खेत पे जा रहे किसानों ने शव को लटकता देखा, जिसके बाद जानकारी पुलिस को दी गई। फिलहाल शव की शिनाख्त नहीं हो पाई है। मौके पर पहुंचे पुलिस शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। मामले की छानबीन में जुटी है। agra में युवक की हत्या से इलाके में सनसनी फैल गई। वहीं दोस्त पर ही हत्या का आरोप लगा है। पुलिस ने आरोपी दोस्त को गिरफ्तार कर लिया। ये पूरा मामला थाना नाई की मंडी के सदर भट्टी का है। BJP प्रदेश अध्यक्ष Swatantra dev singh ने lalitpur के विकासखंड बिरधा पहुंचकर सरदार वल्लभ भाई पटेल की मूर्ति का अनावरण किया। मूर्ति पर माल्यार्पण कर लौह पुरुष सरदार वल्लभ भाई पटेल अमर रहे के नारे भी लगाए।
moradabad में पिछले दो दिनों में पिचासी लोगों को आवारा कुत्तों ने अपना शिकार बनाया है। सोमवार को जिला अस्पताल में पिचासी नए मरीजों सहित 160 को एंटी रेबीज का इंजेक्शन लगाया गया। सोमवार को ओपीडी के बाहर इन मरीजों की लंबी लाइन देखने को मिली, जबकि जिला अस्पताल के परिसर में आवारा कुत्ते और बंदर भी दिखाई दिए। फतेहपुर में संदिग्ध परिस्थितियों में तीन घरों में भीषण आग लग गई। आग की चपेट में आने से घर में रखा सारा सामान जलकर राख हो गया। वहीं पांच मवेशी भी आग में झुलस गए। घर का सामान जलने से आहत परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है। सूचना मिलते ही मौके पर पहुंची फायर ब्रिगेड ने आग पर काबू किया। जहानाबाद के अंबेडकर नगर मोहल्ले का ये पूरा मामला। केंद्रीय अल्पसंख्यक कल्याण मंत्री मुख्तार अब्बास नकवी ने आज रामपुर में सिविल लाइन स्थित डालमिया अस्पताल में कोरोना वैक्सीन की पहली डोज लगवाई। नकवी ने कहा कि made in India corona vaccine बिल्कुल सुरक्षित है। नकवी ने उन सभी से अपील की है जो वैक्सीन लेने के लिए योग्य हैं, कोरोना की वैक्सीन लगवाएं और भारत को कोरोना मुक्त बनाएं। मेरठ में डीजल और पेट्रोल के अवैध गोदाम में भीषण आग लग गई। आग इस कदर भयावह थी कि आसपास के इलाके में सनसनी फैल गई। पहले लोगों ने खुद ही आग बुझाने की कोशिश की, लेकिन बाद में दमकल की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची। कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया गया। इस अग्निकांड में दो लोग झुलस गए हैं, जिन्हें अस्पताल में भर्ती कराया गया है। पीलीभीत में डीएम पुलकित खरे और एसपी जयप्रकाश ने कंपोजिट विद्यालय गाजीपुर, मुगल और जंगरौली विद्यालय का औचक निरीक्षण किया। निरीक्षण के दौरान उन्होंने बैठकर शिक्षण कार्य किया और उपस्थित छात्र छात्राओं को हिंदी विषय के पाठ्य को पढ़ाया। साथ ही हेल्पलाइन नंबरों के महत्व के बारे में जानकारी दी। और UP Fatafat में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरों के लिए आप देखते रहिए News World India.